हेलो फ्रेंज माई यूट्यूब चैनल है नवर्क वितनाज में आपका स्वागत है आज मैं फिर लेकर के आई हूँ एक परदेल जो बहुत ही खुबसूरत डिजाइन है वाइट और महरून कलर में ये बनी हुई है बहुत ही अच्छा लगता देखने में तो आज हम आप लोगों को यही डिजाइन बताने वाले है तो दोस्तों वीडियो देखने से पहले अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और बिल आइकन का बटन दवाना ना भूले और लाइक और शेयर जरूर किजिए तो चलिए हम आपको वीडियो दिखाते हैं किस तरह से ये डिजाइन पहले से बनी हुए तो आज हम आपको यही डिजाइन बताने वाले हैं यह देख लिए किस तरह से यह बनाया गया है और हम आपको यही डिजैन बताने वाले हैं चलिए हम स्टार्ट करते हैं बनाना वाइट कलर का ओन है ये और इसी से हम बनाने वाले हैं तो इसको हम ये देखिए हम पहले सिक्री लेंगे यहाँ पहले हम पट्टी बनाएंगे तो यहाँ ओन में हम फंदर डाल दिये हैं अब ये सिक्री बना रहे हैं इस तरह से ये सिक्री बनता है ये सिक्री बना रहे हैं यहाँ पहले हम 15 सिक्री लेने के बाद लॉंग बना रहे हैं एक लॉंग, दो, तीन और उसके बाद फिर दो सिक्री लिये हैं फिर एक लॉंग लिये हैं फिर दूसरा लॉंग ले करके फिर दो सिक्री देंगे फिर यहाँ पह लॉंग लेंगे एक दो तीन चार यहाँ पहम चार लिये हैं लॉंग फिर शिक्री लेंगे फिर दो सिक्री लेने के बाद फिर यहाँ पहम दूसरा लॉंग बना रहे हैं फिर लॉंग ले रहे हैं यहाँ पहर फिर चार लॉंग लेंगे फिर दो सिक्री लेंगे फिर लंग लेंगे, दो लंग लेना यहाँ पर, फिर दो सिक्री लेना है यहाँ पर दो लंग लेना है, फिर दो सिक्री लेना है और यहाँ पे फिर हम चार लॉंग बनाएंगे सब घर में यह दूसरा लन भी हो गिया है अब तीसरा लन फिर बनाएंगे इसी तरह पूरे पट्टी में बनाना है पे ले चार लॉंग उसके बाद दो सिक्री फिर दो लॉंग फिर दो सिक्री फिर दो लॉंग फिर चार लॉंग ऐसे करके लेना है पूरे पट्टी में यह देखे इतना बना लिया है हम थोड़े सा पट्टी में आपको बताएंगे वो डिजान पूरे पट्टी में इसी तरह बनाना है आप लोगों को बहुत ही सिंपल पट्टी है और बहुत ही अच्छा है यह देखे इतना बना लिया है यह पूरा पट्टी तयार करना है यह पहले पूरा पट्टी आप लोगों को तयार कर लेना है उसके बाद यहां पर फिर हम पट्टी हम इतना ही में बताएंगे आपको कि यहां पर कैसे बनाया जाता है तो फिर हम यहां पर हम दूसरा बना रहे हैं उनको नहीं काटे हैं तो यहीं पर हम आपको बता रहे हैं दूसरा पट्टी जो वही डिजैन है तो यहां पर भी हम चार लॉंग ले रहे हैं पहले पूरे पट्टी तयार कर लेना है उसके बाद ही आप इसमें बनाईएगा तो यहां पर हम चार लॉंग ले करके दो सिक्री लिए हैं फिर दो लॉंग लेंगे जिस तरह से वो पट्टी बनी हुई है उसी तरह से यहां पर भी बनाना है तो इसी तरह से यह बनाया जाएगा बस इसमें हम थोड़ा से बतात देते हैं थोड़े से पट्टी में फिर इधर से बनाना है दुसरा एक पट्टी में दोनों तरफ बना लेना है इस डिजान को इसी तरह बनाना है उधर भी जब पट्टी पूर तयार हो जाएगा तो जिस तरह से इधर बन रहा है इसी तरह से उधर भी बनेगा पहले दोनों तरफ बना लेना है ये डिजाइन उसके बाद फिर फोल बनाया जाया जाएगा इसमें देखें इसी तरह बनाना है आपको ये देखिए इधर भी थोड़ा से बनाए है, उधर भी हम थोड़ा से बनाए है, क्योंकि ये इधर जो रहेगा, तो एक दसबारेंच बढ़ा रहेगा, उसी में आपको फूल बनाना है, और पट्टी तो गेट के अ predator साथ से देना है, और आपको जतना ये लंबाई देना है उतना ही देना है आपको क्यूंकि हम थोड़ा सा में बना कर के बता रहे हैं आपको ताकि आप लोग समझ जाए कि किस तरह से ये डिजैन बनाई गई है तो यहां पर पहले हम सिक्री लिए हैं 20 शिक्री लिए हैं यहां पर 20 चान उसके बाद फिर पट्टी में हम लगा देंगे जोएंट कर देंगे इस तरह से इस तरह से बनाना है आपको अब शिक्री में फिर हम लॉंग ले रहे हैं पूरे शिक्री में लेंगे 20 लॉंग लेंगे अब यहां पर हम 20 लॉंग लेने के बाद फिर ओपर में फिर हम एक लॉंग दो शिक्री एक लॉंग दो शिक्री करके लेंगे पूरे में यह देखें पूरा बन चुका है आप फिर यहां पर हम एक लॉंग एक सिक्री करके फिर लेंगे यहां पर तो पहले यहां पर आपको ले लेना उसी जो डिजन बनी हुई है उसी तरह से उपर भी बनेगा तीन लैन बनेगा उसके बाद सिक्री बनेगा यहां पर तो हम इसी में आपको बता दे रहे हैं सिक्री कैसे बनाया जाता है आपको तीन लैन पहले बिन लेना है उसके बाद ही सिक्री बनाना है आपको तो हम इसी में आपको बता दे रहे हैं कि सिक्री कैसे बनाया जाता है और जोइंट कैसे किया जाता है तो यहाँ पर हम छोटा ऐसा बना करके इसमें हम जोइंट कर रहे हैं बता दे रहे हैं आपको आपको ये तीन लेंड पहले बनाना है उसके बाद ये सिक्री बनाना है तो इसी तरह पूरे में सिक्री बनाना है इसी तरह से पूरा तयार करना है यहाँ पे देखें परदेल तयार है यहाँ पे तो जिस तरह से हम बता है उसी तरह आपको बनाना आए पहले एक तरह बना लेना है उसके बाद दूसरी तरह बनाना है प्र यहाँ पे लड़ी फुद्ना वगर अलगाना यहाँ पे ये देखे कितना पट्टी में किस तरह से दोनों तरफ दूसरी पट्टी लगी हुई है तो ये डिजैन आप लोगों को दोस्तों कैसी लगी जरूर हमको बताईएगा और लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अगर अच्छी लगी है तो कमेंट का बॉक्स में जरूर बताईएगा आपको कैसी लगी है डिजैन और अगले वीडियो में फिर मिलते हैं इश्ग बहे ठीका ना पढ़े कभी रंग तेरा जिसमों से निकल के खून कहें